Heart Blockage हो, कैटरैक्ट हो, ग्लूकोमा हो, Kidney Stone हो, Gall Bladder Stone हो, समय आ गया है अपना Surgeon खुद बनने का, क्योंकि हॉस्पिटल के दरवाजे आपके लिए बंद हो चुके हैं। तो क्या हम हाथ पे हाथ रख के इंतजार करें कब वो दरवाज़ा दोबारा खुलेगा, या फिर कहीं ऐसा ना हो तब तक वो पेशेंट की साँसें ही बंद हो जाए? क्या हम इसके बियॉन्ड भी कुछ कर सकते हैं? The answer is yes, हम कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, बहुत अच्छा कुछ कर सकते हैं। तो बात करते हैं आज के टॉपिक की, how to become your own Surgeon. सबसे पहले मैं बात करता हूं Heart Blockage यानी कि कोरोनरी आर्टरी डिजीज। इसका मतलब यह है कि वो ब्लड वेसल जो ब्लड सप्लाई करता है हार्ट के मसल को, उस ब्लड वेसल में कभी-कभी ब्लॉकेज आ जाता है जिससे ब्लड फ्लो ठीक से नहीं हो पाता। इसीलिए ऐसे पेशेंट जब वो दौड़ते हैं या सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, चढ़ते हैं या फिर हैवी कुछ उठाते हैं तो उनको दर्द होने लगता है, एंजाइना होता है, डिस्कम्फर्ट होता है। ऐसे में डॉक्टर बोलते हैं एंजियोप्लास्टी करा लो, बाईपास सर्जरी करा लो। लेकिन एक तीसरा इंटरवेंशन भी है जिसका नाम है नेचुरल बाईपास। नेचुरल बाईपास कोई मेरा बनाया हुआ कोई मेथड नहीं है, ये मेडिकली, अ, साबित प्रूवन मेथड ऑलरेडी है जो कि एमडी लेवल पे पढ़ाया जाता है। और नेचुरल बाईपास मतलब आपका बॉडी खुद ही Surgeon बन के ब्लॉकेज को रिपेयर करने का काम शुरू कर देता है। मैं इसको समझाता हूँ आसान शब्दों में। जब आप कोई कार खरीदते हैं, कार में चार पहिए होते हैं, चार पहिए के साथ साथ एक पांचवा पहिया भी मिलता है आपको, जिसे हम बोलते हैं स्टेपनी। उस वक्त तो उस पहिए का कोई काम नहीं होता, लेकिन वो जो मैन्युफैक्चरर है उसने वो पहिया इसलिए डाल दिया कि आपकी सफ़र में कहीं अगर कोई एक पहिया पंचर हो जाए तब आप उसे रिप्लेस कर देंगे विद स्टेपनी, ताकि वो जर्नी आगे तक चले, बीच में ही ना रुक जाए। ठीक उसी तरह से आपका और मेरा मैन्युफैक्चरर यानी कि भगवान ने जब हमें बनाया तो हमारे बॉडी में हजारों की तादाद में स्टेपनी डाल दिए, जिसे हम बोल सकते हैं मेडिकल भाषा में कोलैटरल आर्टरीज, ताकि जिंदगी के सफर में कहीं अगर कोई एक ब्लॉकेज कहीं आ जाए तो वो जो स्टेपनी कोलैटरल आर्टरीज है, बॉडी उसे यूज करके आपकी जिंदगी की गाड़ी को आगे तक ले जाए। ये जो कोलैटरल आर्टरीज होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं, माइक्रोस्कोप से वो आप देख सकते हैं। वो नेटवर्क की तरह पूरे बॉडी में है, अनयूज्ड लाइक द स्टेपनी। तो जब भी कभी ब्लॉकेज हो, चाहे वो हार्ट में हो या कहीं और भी हो, तो बॉडी अक्सर उस स्टेपनी को यूज कर लेता है। लेकिन बॉडी उस स्टेपनी को यानी कि कोलैटरल आर्टरीज को यूज तभी कर सकता है जब बॉडी के अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड की प्रोडक्शन बढ़ जाए। नाइट्रिक ऑक्साइड की प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए बॉडी को खास तरह की न्यूट्रिशन की आवश्यकता है। सो, उस न्यूट्रिशन के मिलते ही बॉडी अपना नाइट्रिक ऑक्साइड प्रोडक्शन इनहेंस कर देता है, जिससे कोलैटरल आर्टरीज के माध्यम से blood vessels, which is a blood vessel, blood supply होता है to the heart and heart starts functioning like before, पहले की तरह जब वो बहुत स्ट्रांग था।
तो आपको क्या करना है, इसके लिए सिर्फ आपको करना है you have to start with DIP diet phase two. DIP diet phase two को अपना अपनाना है। अब डीआईपी डाइट फेज टू क्या है, इसके लिए स्क्रीन पे दिए हुए लिंक में जाके आप वीडियो देख सकते हैं। ये वीडियो मैंने अभी रिसेंटली बनाया था, तो इस वीडियो को देखने से डीआईपी डाइट क्या है और डीआईपी डाइट फेज टू क्या है वो आपको पता चल जाएगा। तो आपको सिर्फ इतना करना है कि डीआईपी डाइट फेज टू पे रहना है और साथ में ग्रीन और रेड जूस, ग्रीन मतलब स्पिनच यानी कि पालक और रेड मतलब टमाटर या चुकंदर, इनमें से कोई भी एक वेजिटेबल लेंगे घूम घुमा फिरा के और उसका करीब 200 से 250 एम एल जूस निकालेंगे, फ्रेश जूस, और उसको पीने में लगने चाहिए 10 से 15 मिनट। जब पेट भरा हो तब नहीं, जब पेट खाली हो, जैसे लंच से पहले या डिनर से पहले, ऐसे टाइम पे। और ऐसा अगर आप एक महीने तक कर सकते हैं तो ऑन एवरेज मैंने देखा है कि it takes only one month और उसके अंदर ही ब्लॉकेज ऑलमोस्ट चला जाता है। अच्छा, कैसे पता चलेगा ब्लॉकेज चला गया? बड़ा ही सिंपल है। अगर वही वाली एक्टिविटी जिसके करने से आपके एंजाइना होता था यानी कि पेन, अब अगर उसी एक्टिविटी से पेन नहीं हो रहा है, इसका मतलब आइदर ब्लॉकेज बहुत छोटा हो चुका है या गायब हो चुका है। जब आपको आराम मिल जाए, जब पेन गायब हो जाए, उसके बाद फेज टू डीआईपी डाइट की जगह अगर आप चाहे तो स्टैंडर्ड डीआईपी डाइट पे ही रह सकते हैं for rest of the life, number one. Number two, जो ग्रीन एंड रेड जूस है उसका काम खत्म हो चुका है, अगर आप चाहें तो उसको डिसकंटिन्यू भी कर सकते हैं। तो लेकिन डीआईपी डाइट में रहना ज़रूरी है ताकि इस तरह के प्रॉब्लम दोबारा कभी ना हो, दोबारा ब्लॉकेज हो ही ना। ये तो ही हार्ट की बात। अब करते हैं कैटरैक्ट की बात, ग्लूकोमा की बात, या फिर कई सारे लोग हैं जिनके मोटे-मोटे चश्मे लगे हैं, वो चश्मों से छुटकारा पाना चाहते हैं, उनकी बात। बहुत ही सिंपल है आपके लिए, आपको भी डीआईपी डाइट फेज टू में रहना है। It takes about three months time, तीन महीना ऑन एवरेज लगता है फॉर कैटरैक्ट, ग्लूकोमा या चश्मे से मुक्ति पाने के लिए। DIP diet phase two plus shoulder, neck and eye rotation exercise every day for 15 to 20 minutes. अब ये shoulder, neck and eye rotation exercise क्या होता है जानने के लिए आप स्क्रीन पे दिए हुए उस लिंक में जाके मेरे वीडियो को देखेंगे और इस वीडियो को देख के वो एक्सरसाइज सीख के आप उसको अपनाएंगे। हर दिन 15 से 20 मिनट कभी भी इसको करेंगे and it takes on average about three months time, और आप देखेंगे कि कैटरैक्ट वाली प्रॉब्लम, ग्लूकोमा वाली प्रॉब्लम ऑलमोस्ट चली जाएगी। और अगर पूरी तरह चली जाती है तो वो एक्सरसाइज करना डिसकंटिन्यू भी कर सकते हैं और डीआईपी डाइट फेज टू की जगह आप स्टैंडर्ड डीआईपी डाइट में रहेंगे for rest of the life, ताकि इस तरह की प्रॉब्लम दोबारा ना हो। And finally kidney stone and gall bladder stone. अब देखिए इसमें दो पार्ट हैं, एक तो है एक्यूट, मतलब अचानक से पेन आना, मतलब स्टोन अटैक। तो एक्यूट में सिम्टमेटिक रिलीफ बड़ा इंपॉर्टेंट है। सिम्टमेटिक रिलीफ के लिए, पेन मैनेजमेंट के लिए फिर उसी वीडियो को मैं रेफर करूंगा जो वीडियो मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, उस वीडियो में जाके पेन मैनेजमेंट कैसे करना वो सीखना आपको।
उससे इमीडिएट रिलीफ तो पेशेंट को मिल जाएगा, लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात है वो स्टोन को डिसॉल्व करना। स्टोन को डिसॉल्व करने के लिए फिर वही idea, DIP diet phase two for three to six months. अब तीन महीने लगेगा या चार महीने लगेगा या छः महीने लगेगा, या हो सकता है उससे थोड़ा और ज़्यादा टाइम भी लगे, डिपेंड ऑन कि वो स्टोन का साइज़ कितना है, वो कितने सारे स्टोन है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि DIP diet phase two start करते ही आप देखेंगे कि विद इन फ्यू डेज अब जो फ्रीक्वेंसी ऑफ अटैक कम हो जाएगा और जो पेन की इंटेंसिटी वो भी कम हो जाएगी। लेकिन ये तो हुई एक बात, लेकिन साथ में आपको ऐड करना है कुल्थी का दाल का पानी। कुल्थी का दाल क्या होता है, इसे कहते हैं इंग्लिश में हॉर्स ग्राम। अब देखिए ये है हॉर्स ग्राम, और ये हॉर्स ग्राम करीब 20 ग्राम कुल्थी का दाल लेना है, एक मुट्ठी भर, और लेके उसको 200 ml पानी में आपको बॉईल करना है तब तक जब तक कि 200 ml पानी 100 ml में कन्वर्ट ना हो जाए। और वो जो 100 ml है उसे छान लेना है वो पानी को, और उसका आधा पानी यानी कि 50 ml पानी आपको लेना है ब्रेकफास्ट से पहले खाली पेट में, और आधा लेना है 50 ml जो बचा हुआ है वो डिनर से पहले। और ऐसा तब तक करना है जब तक कि स्टोन रहेगा, जो Kidney Stone है या फिर Gall Bladder Stone है। अच्छा, कैसे पता चलेगा कि स्टोन है अभी? उसका बड़ा सिंपल तरीका है, अगर लगातार एक महीने तक पेन नहीं हो रहा है, कोई डिस्कम्फर्ट नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि स्टोन या तो पूरी तरह डिसॉल्व हो गया है या बहुत ही छोटा हो गया है। और ऐसे केस में आप क्या कर सकते हैं, ये कुल्थी का दाल का पानी यानी कि हॉर्स ग्राम का जो पानी है, बॉइल्ड वाटर बॉईल करने के बाद का जो पानी है, उसको आप डिसकंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन फेज़ टू वाले डाइट को एक महीना और चलाइए। और एक महीने और चलाने के बाद भी कोई दर्द नहीं है, इसका मतलब श्योर हो गया कि वो स्टोन इज ऑलमोस्ट गॉन। अब आप चाहे तो स्टैंडर्ड DIP diet, तो बेसिक DIP diet पे रह सकते हैं for rest of your life, ताकि दोबारा से स्टोन बने ही ना। मैं उम्मीद करता हूं कि ये मेथड आप पे काम करेंगे, जैसे इस मेथड ने हज़ारों और पेशेंट को ठीक किया है, आपको भी लाभ मिलेगा। अगर आपको लाभ मिलता है, अगर ये मेथड काम करता है, तो you have to give me something in return. आप मुझे क्या देंगे? बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आप ये अंदाज़ा लगाइए कि अगर यही सर्जरी मुझे करानी होती तो कितना पैसा लगता। मान लो हार्ट सर्जरी करानी होती तो पाँच लाख रुपए लगता, उसको आधा कर लीजिए, ढाई लाख। ढाई लाख तो खुद को दे दीजिए, आफ्टर ऑल आपने मेहनत की है, आप ही Surgeon है तो आपकी फीस मिल गई आपको। बाकी जो ढाई लाख है वो अपने आसपास जो गरीब लोग हैं उनमें बांट दीजिए। वो लोग जो रोज कमाते हैं और रोज खाते हैं, पिछले पचास दिन से ना तो कमाया, शायद खाया भी नहीं होगा, काफ़ी लोग तो मर ही चुके होंगे, उनको सख्त ज़रूरत है आपकी। और जब आप देंगे तो ये मत समझिए कि आप कोई एहसान कर रहे हैं, एक्चुअली वो भी आपको रिटर्न में कुछ देंगे। जो भी मेथड मैंने आपको बताया, इस मेथड से लगभग 70, 80, 90 परसेंट तो आप ठीक हो ही जाएंगे, लेकिन फिर भी गुंजाइश रह जाएगी 10 से 15 प्रतिशत की। वो गुंजाइश को पूरा करेंगे वो लोग दुआएं देके।
उनकी दुआएं ज़रूर काम करेगी, आप ज़रूर दोबारा हेल्दी हो जाएंगे। एक दिन हम ज़रूर मिलेंगे। मैं doctor BISWAROOP roy Chowdhury, all the best, thank you, जय हिंद।